श्रीमती शोभा ठाकुर जी लखनऊ से।
हरिवंश।
राधे राधे पूज्य गुरुदेव आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। गुरु महाराज जी मेरी आराध्य माँ वैष्णो देवी हैं। मैंने उनको अपनी माँ समझकर प्रेम किया है और पूजा करती हूँ और उनके दर्शन करना चाहती हूँ। पर जब कभी घर में अकेली रहती हूँ तो उनके विग्रह से प्रकट होने का विचार ही मन में डर उत्पन्न कर देता है, जबकि।
क्योंकि माँ नहीं माना। अपनी माँ से मिलने के लिए मन व्याकुल होता है या डरता है?
महाराज जी व्याकुल है पर अंदर से मुझे लगता है कि आ गई मैं इनको शायद मतलब डर ना जाऊँ।
नहीं, अभी माँ नहीं माना। कितनी भी भयानक माँ हो, बच्चे को कभी डर होता है? <laughs> देखो, जब नरसिंह भगवान ने अपना रूप धारण किया, खंबे से प्रकट होकर, कोई भी ऐसा देवता नहीं था जो भयभीत ना हो गया हो। हिरण्यकश्यप मूर्छित हो गया एक बार की ही दहाड़ में। बड़े बड़े सब भगवान शंकर आदि, ब्रह्मा आदि विनय कर रहे हैं, लेकिन भगवान का क्रोध शांत नहीं हो रहा। पटक पटक कर मार डाला, फाड़ डाला हिरण्यकश्यप को, मेरे भक्त को सताया। लेकिन जब देखा भगवान शंकर ब्रह्मा आदि ने कि इस समय रोष शांत नहीं हो तो कहा प्रहलाद जी से, बेटा तुम जाओ, तुम जब समझाओगे तो इस समय हरि शांत हो जाए। तो प्रहलाद जी डरे थोड़ी हैं, दौड़ कर गए और गोद में चढ़ गए, मेरे प्रभु ना। तो जानते हो नरसिंह रूप में भगवान जी भ्या से चाट रहे हैं से, और अश्रु भगवान के गिर रहे हैं कि वत्स बहुत देर हो गई, तुम्हें बहुत कष्ट दिया गया, मैं क्षमा चाहता हूं, मुझे बहुत विलंब हो गई आने में, तुम्हें बहुत कष्ट दिया गया। प्रहलाद जी को चाट रहे हैं। तो माँ हमारी माँ है, प्रभु हमारे प्रभु हैं, चाहे वो जिस रूप में हमें डर लगेगा क्या? नहीं लगेगा। जैसे हमें पता हो कि मेरे पापा अभिनेता हैं, और वो जाकर के जब रोल में आए तो गला काटते दिखाई दे रहे, गोली मारते दिखाई दे रहे, तो हमें क्या लगेगा? नहीं नहीं, हम जानते हैं हमारे पापा बहुत अच्छे हैं, ये तो नाटक कर रहे हैं, ऐसा लगेगा ना। वो कभी डरेगा नहीं कि ये स्वांग कर रहे हैं, वो डरेगा नहीं। एक पत्नी बहुत अपने पति से विनोद करती थी और वो सरकारी ऑफिसर थे, पिस्तौल रक्षा के लिए मिली थी। एक दिन उन्होंने विनोद किया, आप लेट क्यों हो गए? उसने पिस्तौल निकाली, गोली भरी, बंद किया, उसकी कनपटी पे रख दिया, रुद्र रूप रख के, अरे हटाए अपने खिलौने, इससे मैं डरने वाली हूँ, मैं जानती हूँ। बोले क्यों, इससे तो अच्छे अच्छे डर जाते, तुम्हें डर क्यों? क्योंकि मुझे पता है आप मुझे बहुत प्यार करते हैं, आप मेरे पति हैं, आप ऐसा नहीं कर सकते। पिस्तौल समझ रहे हैं ना, मुझे पता है वो मेरी माँ है, मुझे डरना क्या। <laughs> पर असलियत में माँ नहीं माना, जबान से माँ कह रहे, असलियत में माँ नहीं माना। नहीं तो हम तो पावड़े बिछा देंगे प्राणों के कि आओ माँ एक बार तो आ जाओ, मैं एक बार देखना चाहती हूँ। और अकेले में ही वो मिलती है। <laughs> ये भी बात समझे।
लग रहा है इसीलिए डर लग रहा है महाराज जी अकेले सामने आ गए भाग जाती हूँ कमरे
आए?
शेर
से।
आए?
शेर पे सवार।
शेर? <laughs> गाय से भी सीधा है अपने प्रेमी जनों के लिए। शेर जो है वो गाय से भी सीधा है अपने बच्चों के लिए। और जो दुष्ट जन है वो महाकाल भी है, शेर ही महाकाल हो जाता है। ये माँ है, जगदम्बा है, जगतम्बा है। मुझे तो लगता है आपको नहीं डरना चाहिए, पर अगर डर नहीं तो माँ से ही प्रार्थना कीजिए कि माँ मुझे निडर कर दो, तो निडर कर देंगी। हाँ, बहुत करुणामयी, बहुत करुणामयी है माँ, है ना माँ, माँ तो माँ है ना, बस ये बात देख लीजिए।
यही यही जानना।
<laughs> जी जी।